नमस्कार। तो काफ़ी टाइम से आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो हैं उनके हिंदी और इंग्लिश का सेक्शन जो है डिस्कस किया जाए। देखो आज हम हिंदी का सेक्शन उन पेपर का डिस्कस करेंगे, तो काफ़ी क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी हम सेक्शन वाइज डिटेल में काफ़ी वीडियोस डिस्कस कर चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 41 से आज हम हिंदी का सेक्शन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, यहाँ पर कहा गया है 41 से लेकर 45 तक आपको शुद्ध शब्द जो है वो चुनना है। तो यहाँ पर सही तरीके से अनुसरण बताना है कि कैसे लिखा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 41 का जो है वो ऑप्शन सी होगा, अनुसरण इस तरह से लिखा जाता है। अब अनुसरण इस तरह से लिखा जाता है तो ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 42 देखिए, पूज्य जो है वो किस तरह से लिखा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 42 का ऑप्शन बी सही आंसर है, पूज्य इस तरह से लिखा जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 42 के बाद क्वेश्चन नंबर 43 आता है। 43 है कि संतुष्ट जो है वो किस तरह से लिखा जाता है। तो संतुष्ट जो है वो ऑप्शन ए इस तरह से लिखा जाता है। ठीक है, तो संतुष्ट इस तरह से लिखा जाता है। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, दीक्षा बताना है आपको कि दीक्षा कैसे लिखा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 44 का ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, दीक्षा कुछ इस तरह से लिखा जाता है। 44 के बाद क्वेश्चन नंबर 45 है, विशिष्ट आपको बताना है कि विशिष्ट किस तरह से लिखा जाता है। तो विशिष्ट लिखने के लिए 41 का ऑप्शन ए सही आंसर है, विशिष्ट इस तरह से लिखा जाता है। अब इसके बाद आपको बताना है कि समास किस तरह से सही समास चुनना है आपको। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, 46 में बताना है कि बेहद में जो है वो कौन सा समास है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का ऑप्शन ए अव्ययीभाव समास जो है वो सही आंसर होगा। बेहद जो है एक अव्ययीभाव समास है। अव्ययीभाव समास के कुछ और एग्जाम्पल भी हैं, जैसे यथासंभव। यथासंभव exam में पूछा जाता है तो ये भी एक अव्ययीभाव समास है। आजीवन में कौन सा समास है, तो आजीवन में भी जो है वो अव्ययीभाव समास आता है। तो ये दो समास आप याद रखिए जो पहले भी पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 47 देखिए, पाप मुक्त में आपको बताना है कि कौन सा समास है। तो पाप मुक्त में जो है वो ऑप्शन ए तत्पुरुष समास जो है वो आता है। अब तत्पुरुष समास यहाँ पर आता है, तत्पुरुष समास के कुछ और एग्जाम्पल, इसके कुछ और एग्जाम्पल हैं, जैसे दिनचर्या exam में पूछा जाता है। तो जिन दिनचर्या जो है वो कौन सा समास है, ये भी एक तत्पुरुष समास है। दिनचर्या के बाद पूछ लिया जाता है कई बार भारत रत्न, तो भारत रत्न भी जो है एक तत्पुरुष समास है। और नीति निपुण, नीति निपुण भी जो है वो एक तत्पुरुष समास है। ये तो तीनों समास आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, 48 है कि धर्मार्थ में कौन सा समास है। तो धर्मार्थ में द्वंद्व समास आता है, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब धर्मार्थ में जो है वो द्वंद्व समास आता है, द्वंद्व समास के जो है वो कुछ और एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ। माता पिता, माता पिता में द्वंद्व समास आता है। इसके अलावा सुख और दुख, सुख दुख में भी द्वंद्व समास आता है। पाप पुण्य में भी द्वंद्व समास आता है। और भाई बहन, भाई बहन में भी द्वंद्व समास आता है। तो ये कुछ द्वंद्व समास के एग्जाम्पल हैं। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, चतुरानन, चतुरानन में कौन सा समास आता है? तो चतुरानन में बहुब्रीहि समास आता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होगा। अब बहुब्रीहि समास के कुछ एग्जाम्पल देखिए। नीलकंठ, नीलकंठ जो है ये बहुब्रीहि समास में आता है। गिरिधर, गिरिधर जो है ये भी बहुब्रीहि समास में आता है। और महात्मा, महात्मा भी जो है ये बहुब्रीहि समास में आता है। इसके बाद अगला समास है मनचला, मनचाहा। मनचाहा जो है वो कौन सा समास है? तो मनचाहा जो है वो ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर तत्पुरुष समास में आता है। इससे पहले मैंने आपको बताया पापमुक्त, ये भी तत्पुरुष समास है। भारत रत्न तत्पुरुष समास है। आत्मविश्वास हो गया, ये भी तत्पुरुष समास है। नीति निपुण, ये भी तत्पुरुष, ये भी तत्पुरुष समास आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 52 में कहा गया है व्यायाम जो है, यहाँ पर संधि विच्छेद आपको करना है, तो व्यायाम का संधि विच्छेद करना है। तो 51 को जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो ऑप्शन डी सही आंसर आएगा, वी जमा आयाम, तो ये व्यायाम का सही होता है। उसके बाद शयन का आपको सही संधि विच्छेद करना है, तो शयन का जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो ऑप्शन सी शे प्लस अन, ये जो है इसका सही आएगा। इस तरह के और भी पूछे जाते हैं, जैसे नयन पूछ लिया जाता है, तो नयन का क्या होगा? नयन का होगा ने प्लस अन। तो ये दो समास आप याद रखिए। उसके बाद सदाचार में कौन सा यहाँ पर सही है? तो सदाचार का कौन सा सही होगा? ऑप्शन सी सही है, सत्य जमा आचार, तो ये जो है सदाचार का सही है। आगे है निर्गुण, तो निर्गुण का कौन सा सही होगा? तो क्वेश्चन नंबर 54 का ऑप्शन ए नी प्लस गुण, नी को विसर्ग होगी और प्लस गुण होगा, ठीक है, तो ये निर्गुण का सही होगा। अच्छा, इस तरह से कुछ और समास भी हैं, जैसे दुस्साहस में कौन सा समास है? तो दुस्साहस में दु होगा, दु को विसर्गें लगेंगी और शासन होगा, दुशासन। दुशासन का जो है वो दु, दु को विसर्गें प्लस शासन, तो ये आप याद रखिए। विषम में कौन सा समास है? तो विषम क्वेश्चन नंबर 55, 55 की बात करेंगे तो ऑप्शन बी सही आएगा, वी प्लस सम, ये जो है विषम में सही समास है। इस तरह के कुछ और समास भी हैं, जैसे अभिषेक, तो अभिषेक होता है, इसमें अभि होगा प्लस सेक होगा, तो अभिषेक इस तरह से होगा। आगे निषेध जो है, निषेध भी इस तरह से होता है, नी होगा, नी प्लस सेध होगा, तो ये कुछ ऐसे समास है। अब यहाँ पर हिंदी लिखना थोड़ा सा टफ होता है, बट अगर आपने थोड़ा थोड़ा पढ़ा है तब आपको यहाँ से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, इंग्लिश में शब्द दिए गए हैं, ये आपको हिंदी में इनका सही शब्द बत, मतलब बताना है। क्वेश्चन नंबर 56 देखिए, यहाँ पर है नॉन कॉन्ट्रैक्ट। क्वेश्चन नंबर 56 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर होगा, अनियत। नॉन कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है अनियत। क्वेश्चन नंबर 57 है अब्स्ट्रैक्ट, तो अब्स्ट्रैक्ट किसको कहा जाता है? ऑप्शन डी सही होगा, उप संक्षेप, इसको जो है अब्स्ट्रैक्ट कहा जाता है।
अब्स्ट्रैक्ट के बाद है एनेक्चर। एनेक्चर का सही क्या होगा? एनेक्चर का सही होगा ऑप्शन सी नत्थी, न तथी नत्थी, ठीक है, तो नत्थी इसका सही मतलब होगा। 59 देखिए अडेंडम। अडेंडम का सही मतलब क्या होता है हिंदी में? तो अडेंडम का सही मतलब होता है घोषणा पत्र। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। उसके बाद है नेग्ली नेग्लिजेंस। तो नेग्लिजेंस का सही क्या होगा? तो नेग्लिजेंस का सही होगा प्रमाद। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चंस कहाँ पर पूछे जाते हैं? ऐसे क्वेश्चन जो हैं अक्सर पूछे जाते हैं मेंस के एग्जामिनेशन में, जैसे एलाइड का मेंस हो गया, हिंदी का जो सेट पेपर होता है उसमें पूछे जाते हैं, कई बार एच एस में भी ये क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। फिर सिक्सटी वन देखिए, सिक्सटी वन है वाक्यांश के लिए एक सही शब्द चुनिए। तो ऊपर कहा गया, जो ऊपर कहा गया है उसके लिए क्या होता है? उपयुक्त होता है उसके लिए, तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। सिक्सटी टू देखिए, सिक्सटी टू है ऊंचा पहाड़ी मैदान। तो ऊंचा पहाड़ी मैदान जो है वो होता है अधित्यता, अधित्यका, अधित्यका ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। उसके बाद है पेट की आग। तो पेट की आग क्या होता है? इसको जठरानल कहा जाता है। सिक्सटी थ्री का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर होगा। देखो पेट की आग को कहा जाता है जठरानल, और जंगल की आग को क्या कहा जाता है? तो जंगल की आग को कहा जाता है दावानल। तो ये याद रखिएगा कि जंगल की आग को दावानल कहा जाता है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है जो सुन ना सके। जो सुन ना सके उसको क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर का ऑप्शन डी सही आंसर है बधिर। बधिर उसको कहा जाता है जो सुन नहीं सकता। और जो ईर्ष्या करता है उसको ईर्ष्यालु कहा जाता है। जो आशा करता है उसको आशावादी कहा जाता है। जन्म लेना और मरना, इसको क्या कहते हैं? तो जन्म लेना और मरना को आवागमन कहा जाता है। एहसान न मानने वाला, जो किसी का एहसान न माने उसको कृतघ्न कहते हैं, और जो एहसान मानने वाला होता है उसको कृतज्ञ कहते हैं। एहसान न मानने वाला कृतघ्न और एहसान मानने वाला कृतज्ञ। अगला है हमारे पास सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव क्या है? बोलने में चतुर या निपुण। जो व्यक्ति बोलने में चतुर होता है या फिर निपुण होता है उसको वाचाल कहा जाता है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। और सिक्सटी फाइव का ऑप्शन सी सही होगा। अच्छा, जो बहुत बोलता है या फिर जो व्यर्थ में बोलता है उसको भी वाचाल ही कहते हैं। तो ये भी आप याद रखिए, जो बहुत और व्यर्थ बोलता हो उसको भी वाचाल कहा जाता है। और जो झूठ बोलने वाला होता है उसको क्या कहते हैं? उसको मिथ्यावादी कहते हैं। झूठ बोलने वाले को मिथ्यावादी कहा जाता है। तो ये आप याद रखिए। देखो यहाँ पर आपको उच्चारण स्थान बताना है, तो आ का उच्चारण स्थान आपसे पूछा गया है। आ का उच्चारण स्थान क्या होता है? 168 का ऑप्शन बी सही आंसर है। कंठ जो है वो आ का उच्चारण स्थान होता है। अच्छा, कुछ एक इंपॉर्टेंट उच्चारण स्थान की बात कर लेते हैं।
यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर जो कंठ में आते हैं वो ये है, अ हो गया, आ हो गया, क हो गया, क ख हो गया, ग हो गया, घ हो गया, ण हो गया, ये कंठ में आते हैं। और जो तालु में आते हैं वो इस तरह से हैं, ई हो गया, ई हो गया, च हो गया, छ हो गया, ज हो गया, झ हो गया, न हो गया, ये सभी तालु में आते हैं। कंठ और तालु मैंने आपको बता दिए, ये इंपॉर्टेंट थे। तो कंठ और तालु वैसे इंपॉर्टेंट तो सभी हैं, बट कंठ तालु के मैंने अभी आपको बता दिए। अब अगला है चंद्रशेखर में कौन सा समास है। चंद्रशेखर में कौन सा समास है? चंद्रशेखर में जो है वो बहुव्रीहि समास आता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। बहुव्रीहि समास के कुछ और एग्जाम्पल हो गए, नीलकंठ, नीलकंठ बहुव्रीहि समास में आता है और गिरिधर नीलकंठ समास में आता है। तो ये रखिए आप याद, इसमें कौन कौन से आते हैं। 170 देखिए, अनल और अनिल का युग्म शब्द है। तो अनल और अनिल का जो युग्म शब्द है वो है आग और हवा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होगा। 160 देखिए, सिक्सटी एट देखिए, ये भी हिंदी का ही है। तो यहाँ पर पूछा गया है जो आगे की बात सोचता है उसके लिए कौन सा शब्द होगा। तो जो आगे की बात सोचता है उसके लिए अगर सोची शब्द होगा। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। जो आगे की बात सोचता है उसको अगर सोची कहा जाता है, या फिर आगे का विचार करने वाला, आगे का विचार करने वाला उसको भी अगर सोची ही कहा जाता है। अब देखो अग्रज किसको कहते हैं, तो बड़ा भाई जो होता है उसको अग्रज कहते हैं और छोटा भाई जो होता है जिसका जन्म बाद में होता है उसको अनुज कहा जाता है। और जिसकी गिनती जो है वो प्रमुख व्यक्तियों में की जाए उसको अग्रणी कहा जाता है। और जिसको गिना ना जा सके उसको अगणित कहा जाता है। और जिसको जीता ना जा सके उसको अजय कहते हैं। और जिसकी आने की तिथि पता नहीं होती, ज्ञात नहीं होती, उसको अतिथि कहते हैं। अगला है कि आजीवन में कौन सा समास है। तो आजीवन में तो मैंने आपको बताया था कि आजीवन में जो है वो अव्ययीभाव समास है। अगर आजीवन का आप समास विग्रह करेंगे तो इसमें क्या आएगा, इसमें आएगा जीवन भर। आजीवन का होता है जीवन भर और ये एक अव्ययीभाव समास है। प्रतिदिन में भी जो है वो अव्ययीभाव समास होता है। और यथासमय, यथासमय जो कि समय के अनुसार हो उसमें कौन सा समास होता है, उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। तो ये कुछ अव्ययीभाव समास के आप एग्जाम्पल याद रखिए। अगला है हमारे पास 170। 170 है कि इनमें से शुद्ध शब्द चुनिए। तो शून्य किस तरह से लिखा जाता है, तो शून्य को इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर। तो शून्य को जो है वो किस तरह से लिखा जाएगा, तो शून्य को जो है वो यहाँ पर अपोजिट मात्रा होगी, इस तरह से कुछ होगा शून्य, ये इस तरह से लिखा जाएगा शून्य। ये आप याद रखिएगा कि शून्य किस तरह से लिखते हैं। अब देखो यहाँ पर 168 में हिंदी का क्वेश्चन एक और है। अच्छा, इसमें हिंदी का क्वेश्चन है, उससे पहले एक छोटी सी जानकारी आप लोगों के लिए। देखो अगर आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम पर आपको time to time important information दे दी जाती है।
168 में है कि निर्जल में कौन सा समास है? निर्जल में जो है वो अव्ययीभाव समास है। ऑप्शन ए सही आंसर है। अव्ययीभाव समास के मैंने आपको काफ़ी एग्जाम्पल ऑलरेडी बता दिए हैं। 169 देखिए यहाँ पर शुद्ध शब्द आपको चुनना है तो विशिष्ट किस तरह से लिखा जाता है, ये तो क्वेश्चन रिपीटेड है, इससे पहले भी हमने डिस्कस किया था, तो ये आप कमेंट करके बता दीजिए। 170 देखिए कि अन्वय का संधि विच्छेद क्या है, तो अन्वय का संधि विच्छेद क्या होगा? अनु जमा आय, अनु प्लस आय, अनु जमा या प्लस जो भी आप कहेंगे, अनु जमा आय, तो ये जो है इसका सही संधि विच्छेद होता है। अब संधि विच्छेद हो गया, शुद्ध शब्द हो गया, समास हो गया, ये तो हर एक पेपर में पूछे ही गए थे। अच्छा, एक कमेंट करके आप मुझे बताइएगा कि आत्मविश्वास में, आत्मविश्वास में कौन सा समास आता है, तो आत्मविश्वास में कौन सा समास आता है ये आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए अगर आपको आता है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.